हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अपने चैनल Lucknow Gurukul पर। आज हम बात करेंगे Lucknow University BA 1st Semester Political Science Paper 1st Political Theory के बारे में, जो कि आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है। और आपको पता है कि लखनऊ यूनिवर्सिटी में जो ऑड सेमेस्टर का एग्ज़ाम होता है, ऑड सेमेस्टर कहें तो सेमेस्टर फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ, ये जो आपके ऑड सेमेस्टर के एग्ज़ाम होते हैं ये आपके डिस्क्रिप्टिव पेपर बेस्ड होते हैं, यानी कि इसमें आपको लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस लिखने होते हैं। Number of, total number of questions की बात करें तो क्वेश्चन पेपर में आपके टेन होते हैं, लेकिन जिसमें से सिर्फ आपको फाइव क्वेश्चंस करने कंपलसरी होते हैं। ठीक है, अब दस क्वेश्चंस दिए होते हैं जिसमें से कोई uh, पाँच क्वेश्चंस आपको यहाँ पर सॉल्व करने होते हैं, लॉन्ग टाइप आंसर क्वेश्चंस रहते हैं। ठीक है, लेकिन उसी पर बेस्ड ये आपका क्वेश्चन पेपर है जो प्रीवियस ईयर का है। ठीक है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और हम बात करेंगे ये आपके मेजर माइनर दोनों स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, आप चाहे मेजर के हो चाहे माइनर के हो, दोनों लोग इसे पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन पेपर पे आपका लिखा होगा। पेपर की टाइमिंग आपकी तीन घंटे की होती है और मैक्सिमम मार्क्स आपके पचहत्तर, यानी कि पचहत्तर नंबर का आपका ये पेपर क्वेश्चन पेपर होता है। ठीक है, यहाँ पर नोट में आपको साफ साफ दिख जाएगा, attempt any five questions, all questions carry equal marks. किन्हीं पांच प्रश्नों को यहाँ पर आपको उत्तर देना है और जो सभी प्रश्न हैं उनके अंक आपके समान रहेंगे। ठीक है, दस क्वेश्चंस में से आपको सिर्फ पांच क्वेश्चंस के यहाँ पर आंसर देने हैं लॉन्ग आंसर टाइप्स में। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन है आपका, define political science and discuss its relationship with economics and history. यानी राजनीति शास्त्र की परिभाषा आपको यहाँ पर बतानी है आपको डिटेल में, और साथ ही साथ अर्थशास्त्र और इतिहास के साथ इसका संबंध कैसा रहा है इसके बारे में चर्चा करनी है। इसी में एक चैप्टर है राजनीति शास्त्र और उसका सामाजिक विज्ञानों के साथ संबंध। ठीक है, political science and its relation with the other social sciences, ये चैप्टर है, इसी पर एक क्वेश्चन उठाया गया है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है तो स्वाभाविक है कि यहाँ पर आपको डिटेल में ही लिखना पड़ेगा। ठीक है, एक अलग से वीडियो हम बता बना देंगे कि कैसे आपको क्वेश्चंस वहां पर लिखने हैं, कितने पेजेस के होने चाहिए, सारी हम डिटेल में आपको बता देंगे। क्वेश्चंस पे ध्यान देना बहुत जरूरी है, इस बात को ध्यान में ध्यान में लाने के लिए कि कैसा क्वेश्चन पेपर और कैसे क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जाते हैं। ठीक है, दूसरा प्रश्न है आपका कि discuss the scope of political science. ठीक है, राजनीति शास्त्र के क्षेत्र का यहाँ पर आपको विवेचन करना है और डिटेल में करना है। छोटा क्वेश्चन समझ करके इसके शब्दों के आ, कम शब्दों को देख करके आप ये अंदाजा ना लगाइएगा कि क्वेश्चन आंसर भी इसका हम इतना ही लिख देंगे। आपको डिटेल में अगर देखा जाए, बहुत ही ऑथेंटिकली अगर देखा जाए आपको आंसर देना है डिस्क्रिप्टिव तरीके से। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है इसका कि इस पॉलिटिकल साइंस साइंस डिस्कस। बस छोटा सा एक प्रश्न है, लेकिन इसकी गहराइयों में जाकर के आपको यहाँ पर जो निरीक्षण करके आपको पूरा कंटेंट तैयार करना है, ये सारी और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। हर एग्जाम में लगभग कहीं ना कहीं से घुमा फिरा के किसी तरीके से पूछ लिया जाता है। ठीक है, कि क्या राजनीति विज्ञान एक विज्ञान है, इसको डिटेल में आपको बताना है।
ठीक है, अगला है कि analyse the historical approach to the study of political science, what are its shortcomings. राजनीति शास्त्र के अध्ययन के ऐतिहासिक उपागम का विश्लेषण कीजिए तथा उसके अवगुणों को बताना है। ये भी आपको सारे क्वेश्चंस पंद्रह नंबर के हैं और सब कुछ आपको यहाँ पर डिटेल में ही लिखना है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि discuss the chief characteristics of behavioural approach to the study of political science. राजनीति शास्त्र के अध्ययन के व्यवहारवादी उपागम की प्रमुख विशेषताओं की यहाँ पर विवेचना आपको करनी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि critically examine the, examine the social contract theory of the origin of state. ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है स्टेट से रिलेटेड। ठीक है, राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते के सिद्धांत का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। अगला प्रश्न है आपका कि discuss the characteristics and functions of a welfare state. कल्याणकारी राज्य की विशेषताएँ तथा उसके कार्यों का आपको यहाँ पर वर्णन करना है। क्वेश्चन नंबर एट है आपका explain the concept of law, what is the relationship between law and morality. ठीक है, विधि की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए, कानून एवं नैतिकता के बीच क्या संबंध है, इसको भी आपको बताना है। अब ध्यान रखिएगा बच्चों, कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो एक क्वेश्चन में ही आपको घुमा के दो क्वेश्चंस पूछते हैं। यानी कि देखिए यहाँ पर दो क्वेश्चंस आपको दिख रहे होंगे। पहला क्वेश्चन है कि विधि की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। अब ये मत समझना कि सिर्फ हम इसी को लिखकर चले आए, उसमें एक आधे पॉइंट्स इसके मिला देंगे तो हमको पंद्रह के पंद्रह नंबर मिल जाएँगे। नहीं, आपको पंद्रह के पंद्रह तो वैसे भी नहीं मिलने वाले, लेकिन यहाँ पर अलग से अप्रत्यक्ष रूप से इनडायरेक्टली जो नंबर्स होंगे पंद्रह के, ये भी डिवाइड होंगे। हो सकता है कि साढ़े सात नंबर इसका हो, साढ़े सात नंबर इसका हो। ठीक है, तो ये आपको चीज ध्यान रखनी है। यानी कि अगर इतना कंटेंट, अगर आधा कंटेंट आपने इसका लिखा है तो आधा कंटेंट आपको इसको भी डिस्क्राइब करना पड़ेगा। ठीक है, अच्छे से, ये नहीं कि बस आपने इसकी दो लाइन लिख दी और इसका आप यहाँ पर चार पांच पेज लिखकर चले आए, बिल्कुल नहीं। जो आपको लिखना है वो ऑथेंटिकली डिवाइड करना है, ये देखना पड़ेगा कि कितने पार्ट्स में उस क्वेश्चन को पूछ रहा है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि explain the concept of liberty and what is the relationship between liberty and equality. वही चीज यहाँ पर भी आई है कि सबसे पहले तो आपको कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी बताना है, फिर उसके बाद रिलेशनशिप बताना है लिबर्टी और इक्वालिटी के बीच में, स्वतंत्रता और समानता के बीच में। ठीक है, अगला है कि write an essay on the concept of justice. Justice यानी न्याय की अवधारणा पर एक निबंध लिखना है। निबंध का मतलब तो जानते ही होंगे आप लोगों ने, क्लास ट्वेल्थ से लेकर क्लास टेंथ से लेकर के ट्वेल्थ तक लिखा ही होगा। ठीक है, तो निबंध लिखने का मतलब है बहुत ही डिटेल में, तो पंद्रह नंबर ऐसे ही नहीं मिलेंगे, मेहनत करनी पड़ेगी। कैसे क्या करना है, कैसे कॉपी लिखनी है, इस पर एक अलग हम वीडियो आपके लिए लाएँगे। हालाँकि अभी पेपर का हम हर, हर क्वेश्चंस को आपको दिखाएँगे कि कैसे क्वेश्चन पेपर आए हैं प्रीवियस ईयर के। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है आप लोगों के लिए, आप किसी भी सेमेस्टर से हो। और हम जल्दी फर्स्ट सेमेस्टर की जो प्रिपरेशन है वो स्टार्ट कर रहे हैं इसी चैनल पे। तो अगर आप चैनल पे नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन लखनऊ विश्वविद्यालय से रिलेटेड आपकी मिस ना हो सके। ठीक है, फिलहाल हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।